पूल कुरूप से मिलनी चाहिए। क्योंकि एक बार को आप सोचिए आफिर उस बच्चे की गलती क्या होती है जो एक गरीब ख़र में पैदा होता है और उसको बहतर सिक्षा से बंचित होना पड़ता है। सिक्षा के सामने एक पैसे की दिवार खड़ी है जो जितनी उची दिवार लांग सकता है जो जितना अधिक पैसा सिक्षा पे खर्च कर सकता है वो उतनी बहतर सिक्षा पा सकता है। लेकिन अगर एक देश एक है, लोगतांत्रिक देश है, तो सिक्षा भी सबको एक समान रूप से तो मिलनी ही चाहिए तो, आज पर स्थिती ये है, कि एक तरफ तो प्राइवेट इस्कूल है, जो लूट के अड़े बने हुए है, वहाँ पे आप एडमीशन कराने जाएंगे, तो सिर्फ एडमीशन के नाम पे ही आपको 10,000-20,000 रुपय देना होगा, और कमीशन खोरी का ऐसा धंधा है, कि कॉपी, किताब, टाई, बेल्ट, ड्रेस, जूता कहां से खरीदना है, ये आप नहीं तेह करेंगे, तेह करेंगे वो प्राइवेट इस्कूल वाई है, यानि आम लोगों की मेहनत की आखरी कोडी, उनके जेब से वसूल लेना चाहते हैं, और दूसरी तरफ सरकारी स्कूलों में न तो परियाप्त टीचर हैं, न परियाप्त बेल्डिंग हैं, तो 2019 का ही ये पुराना आकड़ा है, कि हर 100 में से 52 स्कूलों में, या तो एक टीचर हैं, और उनही टीचरों के उपर जिम्यदारी होती आती है, जन गड़ना करो, पशुगरना करो, तमाम काम करवाये जाती हैं, और 2019 के बात से सबसे कितने टीचर रिटायर हुए होंगे, और 2018 के बात से कोई टीचर की वैकेंसी भी नहीं है, आप खुद भी सोच सकते हैं, ये पर में उची से उची तालीम मुफ्थ होनी चाहिए और इसका पूरा खर्च गवर्मेंट को उठाना चाहिए कोफी हमारे देश को पौज से ज़्यादा आवशकता तालीम ही और सिक्षा से जुड़ता हुआ ही दूसरा मुद्दा हम लोग उठा रहे हैं इसी रेलवे में 1995 के आसपास लगवक सारे 18,00,000 तरमचारी काम करते हैं लगिना आज उनकी संख्या 12,00,000 नहीं आप खुद भी सोच सकने हैं कितने बड़े पैमाने पर परमानें पदों को घटाया जा रहा है और आज आलम ये है एक तरफ लापो पद खाली पड़े हैं फिर भी कोई वेकेंसी नहीं निकलती है जो वेकेंसीया निकलती हैं उन्में 24,00,000 होता है पेपर लीक हो जाते हैं ROA, RO, UP, Police, BP, SC, SNC, CDL, ऐसे तमाम पेपर लीक हो चुके हैं आप लोग भी जानते हैं अभी नीट की धान्धली में ये पता चला कि एक एक पेपर 30,50,50,000,000 हो पर में लिखा जया है हम और आप तो ये पैसा नहीं दे सकते हैं पूरी की पूरी कारस्तानी सरकार का सासन सिक्षा माभियाओ की होती है और भुगत्ता कौन है आम घरों के लोग जो लोग सालों साल तैयारी करते हैं दिन भर में 10-10 गंटे 12-12 गंटे पढ़ते हैं और इतनी कड़ी मेहनत के बाद, सालों साल की मेहनत के बाद उनके हाथ लगती है तो सिर्फ हतासा, निरासा, औसाथ बहुत से छात्र नौजवान जो इस वेबसी में, इस दिप्रेशन में नहीं जी पाते आत्महत्या तक के कदम उठा लेते हैं लेकिन ये देश की विडंबना है कि TV, चैनल, अगबार, मीडिया, नेता मंत्रियों के लिए कहीं ये कोई मुद्दा नहीं है उनके लिए मुद्दे हैं तो जाती धर्म, रंग, नसल, अगरा पिछडा आज जब पूरी परिस्थिती इतनी खयावर है, तो ये जरूरी है कि लोगों के बीच में जाया जाए लोगों को संगधित किया जाए और एक जुट किया जाए तो कि आज अगर अपने मुद्दो पर बोलेंगे नहीं, तो कल को ये परिस्थिती और बिगडेगी हो सकता एल ले दे कि अपनी जिंदगी तो आम लोग ताट ले जाएंगे लेकिन आने वाली वीडियों को क्या भविश्थ से देखे जाएंगे, ये भी सोचने वाली बात है हमारे साथ ही है, आपको पर्चा दिया है, पर्चा आप तक पहुच गया है पर्चे में और भी बाते हैं, इसको पुरा विस्तार से पढ़िए पर्चे में हमारा नंबर है संपर्थ कीजिए, फेस्बुक का इंस्टाग्राम का लिंक है आप वहाँ पे जाएंगे तो आपको पता भी चलते रहेगा कि लगातार किंखिन माजमों से हम इस अभ्यान को चला रहे हैं लुपकर, नाटर, संगीत, फिक्षा, साइटा, मंडल, लाइडरी, तमाम माजमों से इस अभ्यान को चला रहे हैं और कोसिस कर रहे हैं कि बड़े से बड़े पहमाने पर हर जगा उपे लोगों को संगठित किया जाए और एक्यू किया जाए आपके बीच भी आए हैं आपका साथ और सायोग ने, साथ इस लूप में कि आप भी हमारे इस कारवा और इस मुहिम से जुड़िये